Yes, hello my dear friends, students. Now class today we are going to start our chapter number 45 Idiot Box, chapter number 46 Bollywood and chapter number 47 Awarding the Films. Yes class last time हम लोगों ने पीडीएफ में किया था चैप्टर नंबर 45 तक 44 तक कंप्लीट कर लिया है। ओके तो आप लोगों ने भी अपना कॉपी वर्क कर लिया होगा। And now move on next chapter chapter number 45 idiot box. Yes class idiot box का मतलब क्या होता है? बुद्धू बक्सा। यहाँ पे Idiot Box किसके टर्म पे यूज़ किया गया है? टेलीविज़न के लिए यूज़ किया गया है। टेलीविज़न को यहाँ पे Idiot Box के नाम से जाना गया है, ठीक है। तो now let us start this chapter. इस चैप्टर में क्या है? Idiot box is a term for a television. Television के टर्म पे Idiot Box बोला गया है। यहाँ पे है see the logos of the television channel and name them. यहाँ पे कुछ टेलीविज़न के चैनल्स दिए हुए हैं और आपको उनके नाम बताने हैं। अब जैसे फर्स्ट बना है स्टार होना है, तो यस ये क्लास ये आपका कौन सा टीवी चैनल है? तो ये हमारा स्टार प्लस है, ठीक है। Now the second आपका एस बना हुआ है, ये हमारा सोनी टीवी है। And the third one is Star Bharat and the fourth is Colors, fifth is N TV, ठीक है। तो ये सब चैनल से तो आप सब वाकिफ़ होंगे क्लास, ये हम सब टीवी मूवीज़ देखते रहते हैं, सीरियल्स देखते रहते हैं। तो ये कुछ उन्हीं चैनल्स के बारे में हैं जो कि हम रेगुलर टाइम पे देखते रहते हैं, ठीक है। स्टार प्लस, जैसे कि स्टार प्लस को ज़्यादातर नॉर्मली बहुओं वाला टेलीविज़न, इंडियन टेलीविज़न शो कहा गया है, ठीक है। और तो इस तरीके से ये सारे चैनल्स हैं जो लोगों के अंदर बहुत ही लोकप्रिय हैं, लोग बहुत पॉपुलर है, फेमस हैं, लोग इन चैनल्स के बारे में जानते हैं और इनको देखना पसंद करते हैं। इनके किसी चैनल के सीरियल पसंद है, किसी के आप कह लीजिए डिटेक्टिव सीरियल्स आते हैं तो लोगों को वो चैनल्स पसंद है, ठीक है। अब जैसे कि इसमें कुछ आपको करना नहीं है, अपनी कॉपीज़ में इसको बस स्टार इस तरीके से चैनल आपको बनाना है और कॉपी में उनके नेम आपको लिखने हैं। ओके, now fact file क्या कह रहा है? Ramayan was first aired on the government's own channel DD on twenty six January nineteen eighty seven. आपको पता है जो रामायण सीरियल था वो सबसे पहले गवर्नमेंट के खुद के चैनल ने, डीडी चैनल हुआ करता था आ, उस समय, तो डीडी चैनल पे इसका प्रसार किया गया था। It went on to become one of the most popular show in Indian television history. Ramayan सबसे ज़्यादा लोगों के बीच पॉपुलर, लोकप्रिय टीवी सीरियल हुआ करता था उस टाइम पे, ठीक है। It held a Limca record for the world's most view mythological series serial until June 2003, यानी कि जून 2003 तक ये सबसे ज़्यादा लोकप्रिय चैनल लोगों, इसने अपना रिकॉर्ड कायम किया था, Limca record world's most view mythological serial के नाम पर इसको गिनीज बुक में रिकॉर्ड किया गया था, ठीक है। 2003 तक ये काफ़ी लोगों के बीच लोकप्रिय रहा है, ठीक है। नाउ फिर क्या कह रहा है आपका, the bahus on Indian television are even smarter than Sherlock, they can solve anything whether anyone is kidnapped और मर्डर्ड। यानी कि जो बहू वाला सीरियल है जो स्टार प्लस में ज़्यादातर आता है, इसमें बताया गया है जो बहुएँ हैं वो बहुत ही स्मार्टर हैं, बहुत स्मार्ट हैं, जो कि हर चीज़ सॉल्व कर सकती हैं, from the kidnapping to murder, kidnapping से लेके मर्डर तक की चीज़ें उसमें सॉल्व करता हुआ दिखाया गया है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपका दिया है news bulletin. For the first 17 year the transmission of India TV was a black and white. आपको पता है स्टार्टिंग के 17 साल आपका जो इंडिया टी, इंडियन टीवी थे वो कैसे थे, ब्लैक एंड वाइट थे। Colour TV in India was introduced by DD in 1982। जो सबसे पहला कलर टीवी लॉन्च हुआ था वो सन 1982 में हुआ था। The same year when India hosted the Asian game, यानी कि उस समय इंडिया ने एशियन गेम को होस्ट किया था, ठीक है। ना यहाँ पे क्या कह रहा है, name the most watch TV channel at your own. आपको अपना फेवरेट टीवी चैनल इसमें लिखना है कि आप सबसे ज़्यादा कौन सा टीवी चैनल पसंद करते हो, उसको इसमें लिखना है। Okay, now now come on to the next chapter, chapter number 46, Bollywood. Yes, Bollywood यानी कि हमारा, आ, जो हमारा मूवीज़ वगैरह होती हैं वो हमारे क्या हैं, Bollywood कहलाते हैं, ठीक है। तो now India cinema completed 100 year in 2013। आपको पता है 2013 में इंडिया सिनेमा ने, आ, यानी कि हिंदुस्तानी, हिंदुस्तान पिक्चर्स ने अपना क्या किया था, 100 ईयर कंप्लीट किया था। Bollywood is the sobriquet और a popular name for India's Hindi language film industry. यानी फिल्म इंडस्ट्री में जो Bollywood है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ है। Based in the city of Mumbai, Mumbai में फेमस हुआ, ठीक है। यहाँ पे दिया है आइडेंटिफाई this Bollywood personalities. कुछ Bollywood पर्सनालिटीज़ यहाँ पे दिए हुए हैं और उनके बारे में कुछ क्लूज गिवन हैं, आपको उनको बताना है। Okay, now the first one is He is a considered the father of Indian cinema. इनको इंडियन का, इंडियन सिनेमा का फादर डिनोट किया गया है। तो इनकी पिक्चर यहाँ पे गिवन है, तो इनको हम दादा साहेब फाल्के के नाम से जानते हैं, ठीक है। Now the second one, he is known as the greatest showman of Indian cinema. इनको सबसे महान show, showman of India Indian cinema के नाम से इनको जाना जाता है। ये है हमारे राज कपूर जी, ठीक है। Now the third, he is a considered one of the greatest and most influential actors in the history of Indian cinema. तो ये हैं हमारे Amitabh Bachchan. Now the fourth, she has been the called the first female superstar of Hindi cinema. First superstar थी हमारी Sri Devi. Now the fifth one, he was named one of tomorrow's world music icon. ये कल के आ, आपके विश्व के म्यूज़िक आइकन हैं। ये कौन है? ये ए आर रहमान है। ओके, now fact file क्या कह रहे हैं यहाँ पे? Raj Kapoor was a very famous in a Russia. आपको पता है राज कपूर जो एक्टर हैं वो रशिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे, फेमस थे। His film Awara and Shri 420 यानी कि became very popular among people. यानी कि उनकी जो मूवी थी आवारा मूवी और श्री 420, उनकी जो मूवी थी वो बहुत ज़्यादा लोगों के बीच पॉपुलर हुई थी। Even prominent figure like ex president Boris Yeltsin could be heard humming Awara Hoon song from Awara. यानी कि जो वहाँ के एक्स प्रेसिडेंट थे रशिया के बोरिस येल्त्सिन, उन्होंने भी इस मूवी को देखा, वहाँ उसके गीत सुने, उनको भी वो बहुत पसंद आया, ठीक है। और उन्होंने गाया भी इस सॉन्ग को, आवारा हूँ, ठीक है। तो इस चैप्टर में आपको क्या करना है, कॉपी में अपना ये इंट्रोडक्शन लिखना है और इनके बारे में क्लूज लिखने हैं एज अ फिलअप के फॉर्म में, ठीक है। और फैक्ट फाइल को अपनी कॉपी में ज़रूर लिखना है। तो I hope class you all are clear this chapter. Now move on next chapter, chapter number 47, awarding the films. यहाँ पे हम कुछ फिल्म अवार्ड्स के बारे में डिस्कस करेंगे कि वो अवार्ड किस आ, लिए दिए जाते हैं, किस पिक्चर्स के लिए दिए जाते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है film award are award to honour the best film and various other departments of film making of the Indian cinema. यानी कि जो फिल्म अवार्ड दिए जाते हैं वो उन मूवीज़ को सम्मान देने के लिए दिए जाते हैं जो लोगों बहुत फेमस हुई हैं, बहुत ही कलात्मक हुई हैं या फिर लोगों के बीच बहुत ही सराहनीय हुई हैं, तो उन मूवीज़ को फिर अवार्ड दिया जाता है जिसको हम क्या कहते हैं, फिल्म अवार्ड कहते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, match the pictures of these given film award with their names. उस अवार्ड को उन नेम से आपको मैच करना है। अब जैसे फर्स्ट वन दिया है तो फर्स्ट वन इसका अवार्ड क्या है, नेशनल फिल्म अवार्ड है, ठीक है। नाउ तो सेकेंड जो अवार्ड दिया हुआ है तो second award award is Filmfare award है। ओके, नाउ द थर्ड आपका दिया हुआ है, ये थर्ड आपका थर्ड वन है जो है ये स्टारडस्ट अवार्ड के नाम से जाना जाता है, स्टारडस्ट, ठीक है। फिर आपका फोर्थ है तो फोर्थ हमारा जी साइन अवार्ड इसको कहते हैं, ये जी साइन अवार्ड है, इस तरीके का होता है। नेक्स्ट आपका फिफ्थ दिया हुआ है तो फिफ्थ हमारा आईफा अवार्ड है, ये आईफा अवार्ड है। And the sixth one is, sixth आपका है अप्सरा अवार्ड, इसे हम अप्सरा अवार्ड कहते हैं। ओके, नाउ यहाँ पे न्यूज़ बुलेटिन क्या कह रहा है, the national film award is the most prominent film award ceremonies in India. जो नेशनल फिल्म अवार्ड होता है वो सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट फिल्म अवार्ड होता है इंडियन सेरेमनीज में, ठीक है, जो कि कब इस्टेब्लिश्ड हुआ था, in 1954। It has been administered along with the International Film Festival of India and the Indian Panorama by the Indian government's Directorate of Film Festival since 1973. Okay, तो आपको इसको अपनी बुक में मैच करना है और जो ये इंट्रोडक्शन वाला पॉइंट है और दिस वन इज, इसको आपको कॉपी में लिखना है। तो I hope class you all are clear and thank you for today class.